नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका The News Launcher के इस यूट्यूब मंच पर। लंबे अरसे बाद देश के प्रधानमंत्री narendra modi ने एक हिंदी अखबार को एक इंटरव्यू दिया है और उस इंटरव्यू में जो बातें उन्होंने कही है, उस बातों पर कहीं ना कहीं ट्रोल आर्मी को तो भरोसा हो सकता है, जो ट्रोलिंग करने वाली जमात है, लेकिन इस देश के पढ़े लिखे लोग उस बात को सुनकर सिर्फ हंस सकते हैं। जरा सोचिए, दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के सर्वोच्च नेता, भारत का प्रधानमंत्री सिर्फ किसी देश का प्रधानमंत्री नहीं, बल्कि भारत के प्रधानमंत्री का पद दुनिया के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश के संसदीय दल के नेता, संसदीय नेता का पद होता है, देश के सर्वोच्च सत्ता प्रतिष्ठान का पद होता है। लेकिन मौजूदा दौर में भारत के प्रधानमंत्री के स्तर से ऐसी भाषा निकलेगी? कौन-कौन, कितने बड़े-बड़े मनीषी इस देश के प्रधानमंत्री पद पर नहीं रहे। पंडित जवाहरलाल नेहरू से लेकर मोरारजी देसाई तक, नरसिम्हा राव, अटल बिहारी वाजपेयी, चंद्रशेखर से लेकर इंदिरा गांधी तक, लाल बहादुर शास्त्री तक, तमाम लोग, इंद्र कुमार गुजराल जैसे लोग, मनमोहन सिंह जैसे लोग, तमाम पढ़े लिखे लोग इस देश के प्रधानमंत्री पद पर रहे। लेकिन कभी भी मिसगाइड करने वाला फैक्ट, वास्तविकता से दूर ले जाता हुआ फैक्ट प्रधानमंत्री पद पर रहकर किसी ने किसी इंटरव्यू में नहीं बोला। प्रधानमंत्री पद पर रहकर जो व्यक्ति कोई बयान देता है, उस बयान का एक मतलब होता है, लोग उस पर एतबार करते हैं। लेकिन प्रधानमंत्री ये बात बोल जाएंगे, ये किसी ने नहीं सोचा था। मामला धारा 370 का है। धारा 370 भारत के संविधान में अब भी एग्जिस्ट करती है और धारा 370 में 38 बार प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से, राष्ट्रपति के विशेष आदेश से परिवर्तन किया गया है। 37 चेंजेज पहले हुए थे, अड़तीसवां चेंजेज, अड़तीसवां बदलाव धारा 370 में 5 अगस्त 2019 को हुआ और साफ-साफ उसमें लिखा हुआ है। अड़तीसवें बदलाव की तरफ आप उसको पढ़ने की कोशिश करें, साफ लिखा हुआ है, by using the power given by Indian Constitution under Article 370, the government has made, the president has made two changes. ये 5 अगस्त 2019 की लाइन ही यहीं से शुरू होती है जो बदलाव किए गए कि 370 में भारतीय संविधान के धारा 370 में दिए गए अधिकारों का उपयोग करते हुए राष्ट्रपति ने विशेष आदेश के तहत दो बदलाव किए। 37 बार बदलाव पहले हो चुके थे, 38वां बदलाव 5 अगस्त 2019 को हुआ। तो जिस आर्टिकल में, जिस अनुच्छेद धारा 370 में यह अधिकार दिया गया है कि 370 से संबंधित किसी प्रावधानों में उसी धारा का प्रयोग करते हुए बदलाव हो जाए, तो उसी धारा को कोई कैसे खत्म कर सकता है?
सवाल यह है कि जिस रास्ते से अगर किसी को कहीं जाना हो, उस रास्ते को ही काट दे और कहे कि उस रास्ते को मैं काट रहा हूं, ये लोग भला कैसे स्वीकार करेंगे? दरअसल धारा 370 में जो अधिकार भारतीय संविधान में दिए गए हैं, उस विशेष अधिकार का प्रयोग करते हुए जो अड़तीसवां चेंज 5 अगस्त 2019 को किया गया, उस बदलाव को दरअसल मौजूदा दौर में प्रधानमंत्री और प्रधानमंत्री नहीं, भारतीय जनता पार्टी और संघ परिवार से जुड़े हुए तमाम लोग इस बात को दोहराते नहीं फिरते कि धारा 370 खत्म कर दिया गया। अब हमारी बात पर यदि किसी को यकीन ना हो तो भारतीय संविधान को इंटरनेट पर खोलकर पढ़ लें। संविधान से जुड़ी हुई जो किताबें हैं बेयर एक्ट वगैरह की, उसके ताजा अंक को लेकर के जो अंतिम प्रकाशित जो अंक है 5 अगस्त 2019 के बाद, उसे ही पढ़ लें। साफ साफ लिखा हुआ है कि धारा 370 के सेक्शन बी के कुछ प्रावधानों को धारा 370 में ही प्रदत्त अधिकारों का उपयोग करते हुए 5 अगस्त 2019 से उसे प्रभावहीन कर दिया गया। उसके पहले भी सैंतीस बार अलग-अलग समय पर सैंतीस अन्य मुद्दों को प्रभावहीन किया गया था, बदलाव किए गए थे। तो इस तरह की बातें प्रधानमंत्री कम से कम एक इंटरव्यू में बोले। निश्चित तौर पर इस देश के लोगों को यह सुनकर दुख होगा कि प्रधानमंत्री के स्तर से सही बात नहीं कही जा रही है। वास्तविकता यह है कि भारत के संविधान में धारा 370 था, धारा 370 है और धारा 370 आगे भी रहेगा। जो बदलाव किए गए, तमाम बातें कही गई थी उस बदलाव के बारे में। उस बदलाव के बाद यह कहा गया कि कश्मीर में शांति आ जाएगी। अरे भाई, इतनी शांति है कश्मीर में तो चुनाव करा लेते। 370 के एक सेक्शन के छोटे से पार्ट को निष्प्रभावी करने के बाद, वो भी धारा 370 में प्रदत्त अधिकारों का उपयोग करते हुए निष्प्रभावी करने के बाद, जिसे 370 हटाने के रूप में ढिढोरा पीटा गया, जरा उसके बाद ही अगर कुछ बातें बन जाती तो सबसे बड़ी सच्चाई तो यह है कि यदि वाकई इतना पॉजिटिव माहौल है कश्मीर में, सरकार चुनाव क्यों नहीं करा रही? यदि वाकई इतना पॉजिटिव माहौल है तो सुप्रीम कोर्ट के पूछने पर कि पूर्ण राज्य का दर्जा कब दे रहे हैं, तब सरकार क्यों हामी भरती है? चार साल में पूर्ण राज्य का दर्जा क्यों नहीं दिया? हालात जब नॉर्मल होते हैं, हालात कहीं जब पक्ष में होते हैं, तब इस तरह की बातें सरकार के द्वारा जो कही जाती है, लोग उसे दोमुही बातों के तौर पर लेते हैं। हालात सब कुछ ठीक है कश्मीर में, सरकार का यह दावा है, अलग-अलग फोरम पर भारतीय जनता पार्टी के लोग भी बोलते रहे, लेकिन जब हालात नॉर्मल है तो वहां के, वहां की सरकार क्यों नहीं चुनी जा रही, वहां चुनाव क्यों नहीं हो रहे? तीस सितंबर तक की डेडलाइन वो भी माननीय सर्वोच्च न्यायालय के पूछने पर क्यों बताई जा रही है? और प्रधानमंत्री जिस तरह की बातें कर रहे हैं कि ब्रह्मांड में कोई शक्ति नहीं है जो धारा 370 को वापस ला सके, अब जरा मैं अपने दर्शकों से पूछना चाहता हूं कि जो चीज पहले से संविधान में मौजूद है उसे वापस लाने की जरूरत क्या है?
और जो चीज आपने हटाई है कि कश्मीर में कोई जा करके यदि उसके पास कुछ विशेष प्रकार के डॉक्यूमेंट्स हैं तो वो जमीन खरीद सकता है, वहां पर प्रॉपर्टी खरीद सकता है। एक बार सरकार तो वहां की चुन कर दे दीजिए। और जो राज्य सूची में जो किसी भी दूसरे राज्य को जो अधिकार प्राप्त है वो अधिकार स्वाभाविक है कि कश्मीर की राज्य सरकार को प्राप्त होंगे। जो काम हिमाचल प्रदेश में वाई एस परमार ने किया, जो काम भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी 2003 में झारखंड में करना चाहते थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने इसी वजह से उन्हें मुख्यमंत्री पद से हटा दिया। Domicile policy, land use policy, जमीन के मालिकाना हक से संबंधित कानून जो राज्य सूची का विषय है, उस पर केंद्र सरकार और समवर्ती सूची से कानून नहीं बनाए जा सकते। स्टेट लिस्ट ही तय करेगी कि जमीन का मालिकाना हक राज्य में कौन लोग रख सकते हैं, क्या बाहर के लोगों को रखने का अधिकार है या नहीं है। तो एक बार चुन कर दे दीजिए, फिर पता चले कि वाकई धारा 370 हटा, धारा 370 के जो छोटे से हिस्से को प्रभावहीन किया गया, जो दो चेंजेज किए गए 5 अगस्त 2019 को, वो कितना इफेक्टिव है और क्या वाकई उसका कुछ फायदा हुआ है। परिवर्तन तो तब दिखाई देगा जब राज्य में चुनी हुई सरकार हो। चुनी हुई सरकार के बिना सिर्फ दावे किए जा सकते हैं। तमाम ऐसे दावे इस देश में किए जाते रहे। 5 ट्रिलियन की इकोनॉमी की, ट्रिलियन के जीरो भाजपा के प्रवक्ता टेलीविजन पे नहीं बता पाते। तमाम ऐसी बातें कही जाती है दरभंगा में एम्स खोल देने की, दरभंगा एम्स में बकरियां चरती हैं। जहां एम्स खोलने की बात थी उस जमीन पे बकरियां चरती हुई थी, वहां पानी लगा हुआ देखा गया, वहां मजदूरी करते हुए लोग दिखे, खेत था, फसल लगी हुई थी, तो उसे दरभंगा एम्स बता दिया जाता है। तो मौजूदा दौर में सरकार के दावों पर कितना एतबार है लोगों को, यह पक्के तौर पर तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन लोकतंत्र में यकीन रखने वाले लोगों को ताज्जुब तब होता है जब देश के सर्वोच्च सत्ता प्रतिष्ठान पर 142 करोड़ लोगों की नुमाइंदगी करने वाला नेता, जिसके पास मई 2024 तक इस देश पर शासन करने का जनादेश हासिल है, वो नेता यदि किसी इंटरव्यू में सही बात बोलने की जगह व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाला ज्ञान बघाड़ता हुआ नजर आए तो पूरी दुनिया के सामने नाक कटती है। देश के पढ़े लिखे लोगों में भी कुछ देर के लिए कंफ्यूजन पैदा होने की स्थिति आती है कि ब्रह्मांड की कोई ताकत धारा 370 वापस नहीं ला सकती। धारा 370 को ब्रह्मांड की किसी ताकत को वापस लाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो पहले से मौजूद है उसे वापस लाने की क्या जरूरत है। ये कोई 2019 का वर्ल्ड कप नहीं है जो ऑस्ट्रेलिया जीत के चली गई। तो प्रधानमंत्री अगर ये कहते कि ब्रह्मांड की कोई ताकत अब 2019 का वर्ल्ड कप भारत को नहीं जिता सकती, तब लोगों को लगता कि सही बात बोल रहे हैं। लेकिन अब कोई ये बोले कि ब्रह्मांड की कोई ताकत ऑस्ट्रेलिया को 2023 का वर्ल्ड कप नहीं जिता सकती, तो लोग इस पर हंसेंगे, क्योंकि ऑलरेडी वो जीते हुए हैं, उन्हीं के पास वर्ल्ड कप है। ठीक इसी तरह की बात धारा 370 के बारे में प्रधानमंत्री अपने इंटरव्यू में कह रहे हैं कि ब्रह्मांड की कोई ताकत वापस नहीं ला सकती। अब वापस लाने की कवायद क्यों धारा 370 को जब पहले से मौजूद है? जो चेंजेज किए गए वो चेंजेज इस तरह के हैं जो स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट हैं, उनको स्टेट गवर्नमेंट जब भी चुनी हुई विधानसभा वो कुछ भी कर सकती है। तो सवाल यह है कि सत्ता में बैठे हुए लोगों को अपना बयान व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के ट्रोल आर्मी के लोगों को खुश करने वाला, उन्हें संतुष्ट करने वाला नहीं, बल्कि 142 करोड़ के देश को सही बात जनता के बीच बतानी चाहिए। तमाम ऐसे मामले आपको दिखेंगे कि लंबे समय से कुछ ना कुछ कहा जा रहा है। सर्वोच्च न्यायालय के आदेश से राम मंदिर बन रहा है, लेकिन राम मंदिर कौन बनवा रहे हैं? ट्रोल आर्मी के लोगों से पूछे तो कहेंगे Modi जी बनवा रहे हैं। धारा 370 संविधान में अभी भी मौजूद है, कहा जाएगा कि धारा 370 हट गई और प्रधानमंत्री कहेंगे कि ब्रह्मांड की कोई ताकत वापस नहीं ला सकती। अब सवाल ये उठता है कि 370 के बारे में आप तमाम तरह की बातें कर रहे हैं, 371 में भी कमोबेश 370 जैसे ही प्रावधान है जो पूर्वोत्तर के कुछ राज्यों के लिए लागू होते हैं, वहां आप क्यों नहीं सवाल उठाते? क्या ना तो 370 आप खत्म कर सकते हैं, ना 371 खत्म कर सकते हैं। संविधान में जो बेसिक स्ट्रक्चर है, जो मूल ढांचे का सिद्धांत है केशवानंद भारती बनाम भारत संघ के मामले में, उसमें संविधान के मूल ढांचे को खत्म नहीं किया जा सकता। 370 टेम्पररी प्रोविजन नहीं था। पहली चीज ये जो एक भ्रम फैलाया जाता है कि 370 टेम्पररी प्रोविजन है। 370 के अंतर्गत कुछ एक प्रावधान है जो टेम्पररी प्रोविजन है और उनको एक एक कर सैंतीस अड़तीस बार में एक एक कर उसके काफी कुछ हिस्सों को हटाया जा चुका है। बात यह है 370 का टेम्पररी होना और 370 के अधीन के कुछ प्रावधानों का टेम्पररी होना, ये दोनों दो बातें हैं। और दोनों बातों को मिक्स करके यदि मौजूदा दौर में दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र का सर्वोच्च नेता, जिसे अगले 5 महीने तक अभी और इस देश के का जनादेश के साथ नेतृत्व करना है, वो इस तरह की बातें बोले तो बड़ी दिक्कत होती है। भारत एक ऐसा देश है, और भारत ही नहीं दुनिया के तमाम बड़े लोकतांत्रिक देशों को देखें जहां लोकतंत्र की बुनियाद मौजूद है, वहां प्रधानमंत्री राष्ट्रपति तो छोड़ दीजिए, पूर्व प्रधानमंत्री और पूर्व राष्ट्रपति से भी सत्ता छोड़ने के बाद भी इस तरह के गैर जिम्मेदाराना बयान की कोई उम्मीद नहीं करता। कभी किसी आपने कहीं सुना हो कि राष्ट्रहित से जुड़े मुद्दों पर इस देश का कोई पूर्व प्रधानमंत्री या कोई पूर्व राष्ट्रपति इस तरह की उटपटांग बातें करता हुआ नजर आए? लेकिन अब तो मौजूदा दौर में सत्ता में बैठे हुए लोग ही भाषण देने के वक्त और इंटरव्यू देने के वक्त तमाम ऐसी बातें कह जाते हैं जिसकी लोगों को कोई उम्मीद नहीं होती। याद कीजिए गुजरात का 2017 का चुनाव, 2017 के चुनाव में क्या कहा गया था? देश के प्रधानमंत्री उस वक्त भी narendra modi थे और उन्होंने क्या कहा था कि दिल्ली के घर में, इशारा मणिशंकर अय्यर के घर की तरफ था, दिल्ली के घर में उनके खिलाफ लोग साजिश कर रहे थे, जिसमें भारत के एक पूर्व प्रधानमंत्री भी थे, एक पूर्व उपराष्ट्रपति भी थे और एक पाकिस्तान के हाई कमिश्नर भी थे। वहां सब लोग खाना खाने गए थे। कोई व्यक्ति किसी को डिनर पर इनवाइट कर सकता है, चाहे वो पूर्व राष्ट्र उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी हो या चाहे पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह हो या पाकिस्तान के एम्बेसडर हो, कोई किसी के यहाँ खाने पर जा सकता है, लेकिन किसी के घर के डिनर को, किसी के घर के लंच को खुद के खिलाफ साजिश बताकर और जनता के बीच में वाहवाही लूटने की कोशिश, निश्चित तौर पर इससे ज्यादा निंदा करने योग्य कोई बात नहीं हो सकती। और अब तो बात यहां तक पहुंच गई है कि कहा जा रहा है कि 370 को ब्रह्मांड की कोई शक्ति वापस नहीं ला सकती। मतलब इतना बड़ा मिथ्या प्रचार सत्ता के शीर्ष पर बैठे हुए व्यक्ति के द्वारा किया जाएगा, कोई नहीं सोचा था। लेकिन अभी ये अंत नहीं है। मिथ्या प्रचार का, मिसगाइड करने वाले फैक्ट्स का ये अंत नहीं है। चुनाव ज्यों-ज्यों करीब आएंगे, इस तरह के फैक्ट्स की संख्या बढ़ती चली जाएगी। भारतीय संविधान की किताब, मैं दावे के साथ कहता हूं कि इस देश में भारतीय जनता पार्टी तो छोड़िए, किसी भी पार्टी के नेताओं के सामने अगर 5 आर्टिकल आप पूछ लें भारतीय संविधान के बारे में, तो 90% नेता, कार्यकर्ताओं की बात छोड़ दीजिए, 90% नेता उससे मुंह चुराते हुए नजर आएंगे। एक व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी आपने देखी थी और उस व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में एक महिला नेत्री, एक दल विशेष से जुड़ी हुई महिला नेत्री ये कह रही थी, हमारे दर्शकों को याद होगा, एक दूसरे चैनल का मामला है, हम दिखा नहीं सकते, उसमें महिला नेत्री कह रही थी कि जवाहरलाल नेहरू और गांधी जी ने जो आजादी हासिल की है, उस वक्त हमारे स्वतंत्रता सेनानियों की मेहनत से जो आजादी मिली 15 अगस्त 47 को, वो आजादी परमानेंट नहीं थी, वो आजादी लीज पर हासिल की गई थी। तो इस तरह के फैक्ट लोग अब बता रहे हैं व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का ज्ञान पढ़ के। तो उस ज्ञान के आधार पर जब 99 साल की लीज पर भारत की आजादी को बताया जा सकता है, तो आप सोच सकते हैं कि व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का असर आगे कितना गहरा होता जा रहा है। लेकिन मौजूदा दौर में देश के प्रधानमंत्री पद पर बैठे हुए व्यक्ति को यह भी सोचना चाहिए कि प्रधानमंत्री की कही हुई बातों को, देश के शीर्ष पर, पर कही हुई बातों को कंपटीशन की तैयारी करने वाले छात्र भी सुनते हैं और आपकी बात को मानकर हो सकता है कि किसी एग्जाम में, किसी परीक्षा में उनका एक सवाल गलत हो जाए कौन बनेगा करोड़पति जैसे कार्यक्रम में कोई जाए तो हो सकता है कि वहां भी उसके सवाल गलत हो जाए, वो बड़ी रकम हार जाए। तो इस प्रकार का ज्ञान देने से पहले कम से कम फैक्ट चेक करके, ठीक ठाक पढ़ाई लिखाई करके, संविधान वेत्ताओं से राय लेकर के, और हो सके तो अपने अधीन जो कानून के जानकार लोग हर बड़े दफ्तर में है, स्वाभाविक है कि प्रधानमंत्री के दफ्तर में भी होंगे, उनसे राय लेकर के इस तरह की बातों पर सार्वजनिक रूप से प्रतिक्रिया व्यक्त करनी चाहिए। फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन हमारे दर्शकों से अपील है कि सबसे पहले कोई भी बात यदि इस देश का कोई भी नेता कहे तो उसका फैक्ट चेक जरूर करें कि क्या वाकई ये बात है या झूठ बोला जा रहा है। नमस्कार।